Chapter number nine reproduction in animal. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं रिप्रोडक्शन के मोड की। तो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन दो होते हैं, एक पहला होता है सेक्सुअल, दूसरा होता है एसेक्सुअल। फर्स्ट बात करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। जो रिप्रोडक्शन मेल या फीमेल गैमेट के फ्यूजन से हो उसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहा जाता है। नेक्स्ट असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जो रिप्रोडक्शन सिंगल पेरेंट्स इन्वॉल्व करता हो जिस रिप्रोडक्शन प्रोसेस में, उसे कहा जाता है asexual reproduction. Next external fertilization, जहाँ पर मेल और फीमेल गैमेट्स का फ्यूजन फीमेल की बॉडी के आउटसाइड हो वहाँ पर उसे कहा जाता है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। और नेक्स्ट आ जाते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन पे, जब मेल और फीमेल गैमेट दोनों का फ्यूजन फीमेल बॉडी के अंदर होता है तो उसे कहा जाता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन। नेक्स्ट आता है आपका ओवा और स्पर्म। ओवा की बात करें तो फीमेल गैमेट को ओवा या फिर ओवम कहा जाता है और मेल गैमेट को हम कहते हैं स्पर्म। नेक्स्ट आता है फर्टिलाइजेशन। मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूजन को कहा जाता है फर्टिलाइजेशन। नेक्स्ट आता है जाइगोट। फर्टिलाइजेशन के बाद जो एग फॉर्म होता है उसे कहा जाता है जाइगोट। नेक्स्ट एम्ब्रियो। तो यहाँ पर एम्ब्रियो की बात हम कर लेते हैं। तो जो हमारा जाइगोट होता है उसमें रिपीटेडली डिवीजन होनी स्टार्ट हो जाती है, वो डिवाइड होने लगता है एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, वो डिवाइड होता है, डिवाइड होता है और हमारी उसके अंदर वॉल ऑफ यूट्रस के अंदर वो एम्बेडेड हो जाता है, इसे कहा जाता है आपका एम्ब्रियो। नेक्स्ट आ जाते हैं फीटस की बात कर लेते हैं। तो फीटस एम्ब्रियो की वो स्टेज होती है जहाँ पर आप उस बॉडी के पार्ट को आइडेंटिफाई कर सके, आइडेंटिफाइबल हो, मीन्स आपको पता चले हाँ भाई यहाँ पर लेग्स है, यहाँ पर हाथ है, यहाँ पर सर है, यहाँ पर अदर पार्ट है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं विविपेरस animals की। तो जो animals डायरेक्ट यंग वंस को बर्थ देते हैं उन्हें कहा जाता है viviparous animals, just like dogs. तो नेक्स्ट आ जाते हैं ओविपेरस animals पे। जो एग लेइंग animals होते हैं, जो पहले एग देते हैं और उसके बाद उसमें से यंग वंस निकलते हैं, उन्हें कहा जाता है ओविपेरस, उन्हें कहा जाता है ओविपेरस, जैसे कि आपके बर्ड्स हो गए। नेक्स्ट आ जाता है मेटामॉर्फोसिस पे। तो आपका ट्रांसफॉर्मेशन लार्वा का अडल्ट में होने के टाइम पे जितने चेंजेस आते हैं उन्हें कहा जाता है मेटामॉर्फोसिस। नेक्स्ट बात कर लेते हैं बर्ड्स की। तो हाइड्रा के अंदर एक बल्ज पार्ट होता है जो कि डेवलप होता है और बाद में जाके वही पार्ट एक पूरे न्यू इंडिविजुअल उससे ग्रो कर जाता है, उस पार्ट को कहा जाता है बर्ड्स। नेक्स्ट आ जाता है budding. Budding asexual mode of reproduction होता है जो कि हाइड्रा में देखा जाता है। इसमें क्या होता है, हाइड्रा में पहले एक बर्ड्स निकल एक बर्ड निकलती है जो कि धीरे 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 एक पूरे न्यू इंडिविजुअल में डेवलप होती चली जाती है, इसे हम कहते हैं बडिंग। नेक्स्ट बात कर लेते हैं बाइनरी फ्यूजन की।
Binary fission mode of reproduction asexual reproduction का एक पार्ट है और अमीबा में मिलता है। अमीबा में इस प्रोसेस के थ्रू असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, सबसे पहले हमारा अमीबा डिवाइड करता है, अपने आप को दो पार्ट में डिवाइड कर लेता है, इसी को हम कहते हैं बाइनरी फिजन।